सभी को नमस्कार। मैं सौरभ शर्मा Gautam Career Institute से आप सभी के सामने आज एक बहुत बड़ा जो कॉमन क्वेश्चन फेस कर रहे हैं हम लोग, वो ये है कि why should we join pre foundation and foundation course with Schooling. यानी जो भी गार्जियंस आ रहे हैं, जो भी स्टूडेंट्स आ रहे हैं, वो एक ही बात हमसे कह रहे हैं कि हम स्कूलिंग के साथ में प्री foundation और foundation Course क्यों ज्वाइन करें, ये तो हमारे लिए बहुत ज्यादा बर्डन वाली बात हो जाएगी। तो इसके लिए मैं आपको एक सबसे अच्छी बात बताता हूं कि हम सब सपना देखते हैं एक बड़ा घर बनाने का, और बड़ा घर तब बनता है जब उस घर की नींव मजबूत हो, ताकि बड़ा घर बनने के बाद भी वो कभी हिले डुले नहीं। अब कई गार्जियंस हैं, कई गार्जियंस के साथ में स्टूडेंट्स भी ये कह रहे हैं कि सर हम foundation का बर्डन क्यों ले, जब हम इलेवेंथ में स्कूलिंग करना चाहें, ट्वेल्थ में स्कूलिंग करना चाहें, उसके बाद हम एक साल बाद ये प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो उनको मैं एक छोटा सा जवाब दूंगा। जो रिश्तेदार या जो गार्जियंस ये समझ रहे हैं कि इससे बच्चे के ऊपर बर्डन होने वाला है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। foundation और स्कूलिंग एक सिमिलर प्रोसेस है, बस इसमें बच्चे की जो माइंड की क्रिएटिविटी है उसको डेवलप करना है। कई गार्जियंस ये कहते हैं, बोले बच्चे को अब ट्वेल्थ के बाद आपको foundation Course में डाल देंगे, आप वहां पे बच्चे को आईआईटी जेई की प्रिपरेशन करवाना, नीट की प्रिपरेशन करवाना। लेकिन हकीकत यह है कि तब आप उन बच्चों के साथ बहुत गलत करने वाले हैं, क्योंकि आज अगर आप बच्चे को इतना सा बर्डन देने से डर रहे हो कि वो 11th class में केवल एक साल का बर्डन नहीं झेल पाएगा, 12th class में 12th class के साथ एक साल का बर्डन नहीं झेल पाएगा, तो 12th के बाद जब उसके पास 11th और 12th दोनों क्लासेस का बर्डन रहेगा तो वो कैसे झेल पाएगा। इसलिए मेरा सभी गार्जियंस से यही रिक्वेस्ट है कि बच्चों को आज अगर इतना स्ट्रांग नहीं बनाओगे तो वो आगे जाके अपने आप को खुद उन चीजों से दूर ले जाएंगे जो उन्होंने अपने सपने देखे हैं पूरा करने के लिए। आज अगर हम बात करें प्री foundation और foundation का, तो ये उसी तरह का प्लेटफॉर्म है जहां बच्चे की नींव को मजबूत किया जाएगा, जिसमें जो उसके सब्जेक्ट है उन्हीं को उस लेवल तक ले जाया जाएगा। उसके अलावा कोई भी अलग से education नहीं है। तो जिनके माइंड में ये डाउट है कि प्री foundation करने से या foundation करने से बच्चे पे एक्स्ट्रा बोझ आता है, तो वो इस गलतफहमी को अपने माइंड से निकालिए और अपने बच्चों को foundation और प्री foundation कोर्सेज के लिए आगे के लिए आप मोटिवेट कीजिए, क्योंकि आज दो साल उनके करियर के बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। दो साल बाद अगर वो बच्चा ये सोचेगा तो उसके सिलेक्शन के चांसेस मेरी नजर में ओनली पांच परसेंट है। लेकिन आज अगर वो ये सोच के तैयारी करता है कि मुझे मेरे दो साल अपनी लाइफ के बनाने के लिए मुझे मेहनत करनी है, हार्डवर्क करना है, तो आज वो हार्डवर्क करके दो साल बाद आपको सिलेक्शन देगा, उसके चांसेस मेरी नजर में पचानवे परसेंट है। हाँ, बच्चा डिजर्विंग कैंडिडेट है, डिजर्विंग स्टूडेंट होगा तो वो हंड्रेड परसेंट आपको सिलेक्शन देगा। लेकिन मान लीजिए कई बार केस ऐसे भी होते हैं कि कई गार्जियंस हमें बोलते हैं कि आप गारंटी दीजिए सर बच्चे का सिलेक्शन करवा देंगे, लेकिन मैं ये कहता हूं गारंटी तो आज इंसान की खुद की नहीं है गारंटी इतनी है कि बच्चा अगर डिजर्व करता है तो वो अपनी एक सीट जरूर सिक्योर कर लेगा। बाकी सब आप समझदार हैं, थोड़ा सा आप एक बार स्कूल में आके विजिट कीजिए, इंस्टीट्यूट आइए, उसके बाद आपके जो डाउट्स है वो क्लियर कीजिए। धन्यवाद सर।